Hello everyone, welcome back to our YouTube channel MLuckypandey. So आज हम आपके लिए एक वैकेंसीज लेकर आए हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने निकाली है। बेसिकली Staff Nurse की वैकेंसीज है ये। सो, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पे AIIMS NORCET से रिलेटेड हर एक अपडेट रेगुलर दिया जाता है। सो आप हमारे चैनल पे AIIMS NORCET से रिलेटेड हर एक अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लें बिल्कुल। और मैं आपको एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात बता दूं, क्या हम आगे वाले टाइम में DSSB के लिए एक कोर्स लॉन्च करने वाले हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हो सकता है या हम उसका एक मिनिमम कोर्स भी रख सकते हैं। आने वाले टाइम में हम DSSB का एक टेस्ट सीरीज़ भी कंडक्ट करने वाले हैं। सो अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं ताकि हम उसे जल्द से जल्द शुरू कर सकें। चलिए आज हम बात करने वाले हैं, चलिए अब बात शुरू करते हैं हम इसके बारे में, जो वैकेंसीज़ के बारे में, जो कि Staff Nurse की वैकेंसीज़ है जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ने निकाली है। बेसिकली जो ये वैकेंसी निकली है वो कौन सी साइट से निकली है, W W W dot bel dot India dot in पे। ये जो भारत इलेक्ट्रॉनिक है लिमिटेड ए नवरत्न और Indian primary professional electronic company है, इसने Staff Nurse की जो वैकेंसीज निकाली है जो परमानेंट बेसिस पे सिलेक्शन हो रहे हैं हैदराबाद यूनिट के अंदर, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस नोटिस के अंदर। जो पोस्ट किस लिए है, Staff Nurse की पोस्ट है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या दे रखी है, एसएलसी है, ट्वेल्थ पास है, plus diploma in general nursing होना चाहिए फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट और Indian nursing council. Name number of the post की अगर हम बात करें तो एक है, रिजर्वेशन पैटर्न है एससी, एससी कैटेगरी का कैंडिडेट को ही अप्लाई करना होगा। एज लिमिट क्या होगी, थर्टी थ्री ईयर्स होगी। जो यहाँ पे डेट दे रखी है बेसिकली एक बारह दो हज़ार इक्कीस, ये वो डेट है जब ये एप्लीकेशन निकली थी। बेसिकली इसकी डेट है जो एक्सटेंड हो चुकी है। मैं आने वाली वीडियो में आगे आपको बताऊंगी कि इसकी, अ, क्या बोलते हैं डेट कब तक एक्सटेंड हो चुकी है। वो बेसिकली इक्कीस तारीख तक एक्सटेंड हो चुकी है, तो आपके पास इक्कीस तारीख तक का टाइम है कि आप ये फॉर्म भर सकते हैं और इसमें अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। परमानेंट बेसिस पे ये है सिलेक्शन। बेसिकली इसका एक्सपीरियंस की अगर हम बात कर लेते हैं, जो तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए डिप्लोमा इन रेप्यूटेड हॉस्पिटल या नर्सिंग होम के बाद, और रजिस्टर्ड होना चाहिए एज अ Staff Nurse, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा असेंशियल होगा। अगर हम इसकी ग्रेड और करियर पाथ की बात करें, अगर हम सीपी और पे स्केल की बात करें तो सीपी इसका फिफ्थ होगा और इसका जो पे स्केल होगा बेसिकली, अ, क्या बोलते हैं ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और एट्टी थाउजेंड के बीच में होगा, ठीक है। चलिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। हमने पहले भी बात करी थी, जो एस एल, अ, क्या बोलते हैं एल सी होना चाहिए, प्लस थ्री इयर्स का डिप्लोमा इन नर्सिंग होना चाहिए, बी एस सी नर्सिंग वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, एक इंडियन नर्सिंग काउंसिल से या फिर रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। रजिस्टर्ड होना चाहिए as a Staff Nurse is compulsory कर रखा है, ठीक है। अगर हम पे पे स्केल की बात करते हैं बाकी बात करते हैं in addition to the basic pay other allowance like dearness allowance, house rent और allowance, reimbursement of the medical expensive, group insurance, क्या बोलते हैं PF, pension, gratuity etcetera as per the company rule will be the part of the remuneration package. ठीक है, अगर हम ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं तो वैसे तो हमें ये पता ही है क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ होती है Staff Nurse की। चलिए एक बार और जान लेते हैं। पर क्या बोलते हैं, असिस्ट करना होगा इसे पार्ट टाइम विजिटर डॉक्टर्स को, डिस्पेंसिंग ऑफ द मेडिसिन करना होगा as prescribe by the visiting doctors, processing करनी होगी मेडिकल बिल की ऑफ द रेगुलर एम्प्लॉयज़ का, कोऑर्डिनेट करना होगा dispensation of the out patient medicine और मेंटेनेंस करना होगा फर्स्ट एड बॉक्स को, कोऑर्डिनेट विद एम्प्लॉयज़ करना होगा ऑन द मेडिकल इश्यूज पे, कोऑर्डिनेट मेडिकल कैंप करना होगा, फर्स्ट एड ट्रेनिंग प्रोग्राम करना होगा, performing functional like medical record keeping by entering in dairy, sorting, filling और dispatch, maintaining medical register, medicine, medical equipments etcetera, all the other, other works that is connected to the medical centre. आगे बात कर लेते हैं, आइडेंटिफिकेशन करना होगा shelf life of all the medicine equipments का, overall in charge of the creche, supervising the function of the creche, providing guidance और क्रीची असिस्टेंस भी करना होगा। एनी अदर ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कि मैनेजमेंट उसको प्रोवाइड करता है तो उसे टाइम टू टाइम करनी होगी। अब आगे हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन होगा, इसमें इसके अंदर आपका सिलेक्शन किस मेथड से होगा, क्या मेथड होगा इसमें सिलेक्शन लेने का आपका। ठीक है, जो बेसिकली जो कैंडिडेट होंगे जो क्वालिफिकेशन और वर्क एक्सपीरियंस क्राइटेरिया को फॉलो क्या बोलते हैं फुलफिल करते हैं वो शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे सिलेक्शन प्रोसेस के लिए। उसके बाद उन कैंडिडेट्स का रिटन टेस्ट करवाया जाएगा जो कि 150 मार्क्स का होगा। ठीक है, eligible candidates will be required to appear for the written test. Objective type questions होंगे उसके अंदर, दो पार्ट में डिवाइडेड होंगे, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में क्या होगा, जनरल एप्टीट्यूड होगा, पार्ट टू में क्या होगा, टेक्निकल एप्टीट्यूड होगा। बेसिकली जनरल एप्टीट्यूड की अगर हम बात करते हैं तो वो 50 मार्क्स का होगा और टेक्निकल एप्टीट्यूड 100 मार्क्स का होगा। जनरल एप्टीट्यूड 50 मार्क्स का होगा जिसके अंदर किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, general mental ability, aptitude to logical reasoning, analytical comprehensive ability के क्वेश्चंस होंगे, बेसिक न्यूमरेसी होगी, डाटा इंटरप्रिटेशन स्किल और जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, पार्ट सेकंड की बात कर लेते हैं टेक्निकल एप्टीट्यूड जो कि 100 मार्क्स का होगा, जिसमें टेक्निकल और प्रोफेशनल नॉलेज नर्सिंग से रिलेटेड सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जिसके अंदर जो कि 100 क्वेश्चंस होंगे पूरे के पूरे। जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे दे रखा है जो is the minimum qualifying marks will be 35% in both part one and part two separately. मतलब आपके अंदर जो पार्ट वन है पार्ट टू है उसके अंदर आपको सेपरेट सेपरेट पास होना पड़ेगा। मतलब जो जनरल एप्टीट्यूड है जिसमें 50 मार्क्स के क्वेश्चंस है तो आपको उसमें 18 मार्क्स स्कोर करने होंगे, वो पासिंग मार्क्स माने जाएंगे। और पार्ट टू जो कि 100 मार्क्स का है उसमें आपको 35 मार्क्स से ऊपर लेके ही आने पड़ेंगे, तब आपका ये अलग-अलग पार्ट में आप क्वालिफाई कर पाएंगे। ठीक है, जनरल कंडीशन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे। जो बेसिकली जो कैंडिडेट्स हैं have to produce a valid photo identity proof while appearing for the written test. The candidates claiming the T fee for the travel have to produce original caste और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट देना पड़ेगा along with the bus ticket और ट्रेन। ठीक है, ड्यूरेशन क्या होगा, 150 मिनट्स होगा, टू एंड हाफ मार्क्स, uh, क्या बोलते हैं आवर्स का, uh, ये पेपर होगा। जो each question carry the 1 marks और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे ये। अगर आप, अ, each negative marking half marks negative marking के दिए जाएंगे, ठीक है। और the venue for the written test will be at the Hyderabad में कंडक्ट करवाया जाएगा। The exact date and time shall be communicated in the admit card, uh, for the written test. The final list जो कि प्रिपेयर करी जाएगी based on the cumulative marks both part 1 and part 2 together score करके कैंडिडेट्स की, uh, लिस्ट प्रिपेयर करी जाएगी जो सिलेक्शन होगा, ठीक है। The candidates of the applicant will be professional in subjects to verification of certificate, testimonial attendance submitted by him or her. अब बात कर लेते हैं इसको अप्लाई कैसे करेंगे, ठीक है। इंटरेस्टेड जो कैंडिडेट्स हैं जो कि, अ, हम मैंने जो क्राइटेरिया बताया इसको अगर फॉलो करते हैं तो वो कहाँ से ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। Fill the application form, download from the BEL website. ये जो आपकी वेबसाइट दे रखी है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स अटैच करने होंगे उसके साथ सर्टिफिकेट, मार्कशीट, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट करनी होगी, ऑल सर्टिफिकेट्स, अ, करने होंगे। आपको जो सी जी पी है, अगर आप, अ, क्या बोलते हैं सी बी एस ई से पास हुए हैं तो आपको, आपको परसेंटेज में, अ, कन्वर्ट करके आपको भेजनी होगी। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, अगर आप कोई भी गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, पब्लिक सेक्टर में हैं तो आपको अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना है अगर आप post qualification work experience certificate है। Copy of registration certificate as a Staff Nurse आपको वो भी सबमिट करना होगा। Copy of registration in Telangana employment exchange office आपको ये सबमिट करना होगा। लेटेस्ट रिज्यूम देना होगा आपको। एनी अदर सर्टिफिकेट अगर आप, अ, क्या बोलते हैं पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं, एस सी से हैं तो आपको वो सबमिट करना होगा। जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट होने के बाद आपको कहाँ सेंड करनी है, अ, deputy general manager Bharat electronic limited, अ, क्या बोलते हैं हैदराबाद में, तेलंगाना स्टेट के अंदर, ठीक है। जिसकी लास्ट डेट दे रखी है बेसिकली यहाँ पे दे रखी है जो 31/12/2021 दे रखी है। इसकी मैं आपको बता दूँ ये डेट एक्सटेंड हो चुकी है, मैं आपको नोटिस दिखा देती हूँ। जो नोटिस आया हुआ है ये रहा नोटिस, जो कि डेट एक्सटेंड हो चुकी थी, अ, वो डेट एक्सटेंड हो चुकी है जो 31/12/2021 तक की थी, वो डेट एक्सटेंड होकर 21/1/2022 को हो चुकी है। तो बेसिकली जो last date for the submission of application for the requirement has been extended up to 21/01 क्या बोलते हैं 2022, 21 जनवरी तक एक्सटेंड हो चुकी है। तो कैंडिडेट्स के पास बहुत टाइम है, आराम से वो ये एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं और सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने फुलफिल कर सकते हैं, ठीक है। आगे हमें हमने बात करी थी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हमने, अ, क्या बोलते हैं सबमिट करने हैं।
ठीक है, आगे हम बात करने वाले हैं जनरल गाइडलाइंस। क्या गाइडलाइंस होती है? रजिस्ट्रेशन, आपको बेसिकली आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा employment exchange of Telangana state, जो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना फिर तेलंगाना जो स्टेट्स के कैंडिडेट है उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिल जाएगी। आगे बेसिकली ये दे रखा है कैंडिडेट्स क्या बोलते हैं, those candidates who meet all the eligibility criteria for the post of shall be called for the written test और एडमिट कार्ड वगैरह उनको दिया जाएगा थ्रू द ईमेल, ईमेल के थ्रू मिलेगा। कैंडिडेट जो वर्क करते हैं गवर्नमेंट उसमें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो कि मैंने सारा आपको क्राइटेरिया बताई है। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन देनी पड़ेगी। आ, क्या बोलते हैं, S T P W candidates हैं उनको अपना क्या बोलते हैं सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा। मैनेजमेंट एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट नहीं होना चाहिए। Candidate all the selection should be provisional in nature होते हैं, नो प्रोविजन ऑफ रीचेकिंग होना चाहिए। मोबाइल फ़ोन और वगैरह टैबलेट्स वगैरह अलाउड नहीं होगा कोई भी एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। ये सारे ये क्या बोलते हैं इंस्ट्रक्शंस हैं जो आपको दे रखे हैं।